आप ठीक होंगे खेरियस से होंगे आद मैं जो डिश पना रहे हूं वह है पकोड़े की डिश तो उसके लिए मैंने 200 ग्राम का एक आलू लिया और उसे मैंने ग्रेट कर लिया और उसके लिए एक कप मैंने नूडल्स लिये बॉयल की हो यह स्पैगेटिस और कुछ एक कप के क यह एक राइस के लियें और कुछ अरकम लिया मिसाला ली अ कुछ मिर्चे लियें शुर्ख मिर्च पाऊडर तू एंडल्टी स्प़ों टू टी स्पूुन मैंने कॉरियंड़ पाऊडर लिये एक टिब स्पून के करीब मैंने यह कह उद्म पज़ा कि शुक dominated या का थोड़ कटा है थोड़ा सा ये हरा धनिया कटा हुआ है एक मिर्च मैंने बारी काट लिया है हरी मिर्च और एक कप के करीब मैंने लिया है बैसन तो अब मैं शुरू करती हूँ यह अपनी रेसिपी और नम इसमें पिकिंग पाउडर डालूँगी हाफ टी स्पून से कुछ कम तो मैं स्टार्ट करती हूँ थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें बैसन मिक्स करती जाओंगी सबसे पहले मैं मिक्स कर लेती हूँ बाद में पानी डालूँगी अब मैं इसमें बाकी यह मिसाला गो डाल रही हूँ आज से मैं यह वदीना यह क्रश कर रही हूँ वन टी स्पून इसमें नमक डाल रही हूँ अब मिसाला अपने इसाब से ले सकते हैं ज्यादा पसंद करते हैं तो ज्यादा डालें कम पसंद करते हैं तो कम ले रही हूँ तोड़ा पानी डाल रहे हैं पानी इसकी जरूरत के रिसाब से जितना होगा वह इस्तमाल होगा अब यह पूरा बैसा नहीं डाला साथ साथ डालती जाओंगी थोड़ा थोड़ा करके अब मुझे हाथ इस्तमाल करना पड़ेगा क्योंकि इससे सही से मिक्स नहीं हो रहा हुआ चावल भी डाल रही हुआ चावल जरूरी नहीं है कि आप स्पेशल इसके लिए गॉयल करें अगर आपके पास रखे हैं एक दिन के पहले के पके हुए तो वह भी इसमें इस्तमाल कर सकते हैं तो अच्छे क्रिस्पी पकोड़े बनते हैं बाकी वैसन भी मैंने डाल दिया अब मैं इसमें हरा धनिया और हरी मिर्चे भी डाल रही हूं यह कुछ बेकिंग पॉडर भी डाल दिया हाफ टी स्पून से थोड़ा कम यह मैंने रेडी कर लिया पकोड़ों के लिए अब मैं ऑईल गरम करती हूं की आपियल मैंने घुल कर लिया इसमें मैंने थोड़ा सा पकोड़ी को अचेछ डाले यह बैसन रखर डाल कि चेक रहे हूं तो अब मैं स्टार्ट करते हूं पकोड़े बनाना है हुआ है है कि है मैं इसे प्लट रहे हूं प्लूंके दो मिन्त हो गए कोड़े बिल्कु रेड़ी हो गए पक गए मैं निकाल रही हूं मैं उमीद करते हूं कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताके इसके मैं आपको हर नई वीडियो जैसे ही अफलोड करूँ सबसे पहले आपको मिले कोमेंट्स दें आपको कैसी लगी ये रेसिपी और लाइक भी करें शेयर भी करें यह देखें जी हमारी डिश हमारी डैडी हो गई है आए बहुत ही अच्छे मज़े के करारें हमारे पकोडे तजार हो गए है ऐदेखें आई हो कि आपको पसंद आई होगी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स भी देयों और इस रेसिपी को जरूर ट्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए लाफिज झाल